Hello hello check. Hello. तर सामन्याला आपण इथे सुरुवात केली जात आहे. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नम कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. गणराला वंदन करून महाराष्ट्राच्या आराध्य दैवत हिंदवी स्वराज्याचे राजा छत्रपती शिवाजी महाराजांना मानाचा मुजरा करून आपण स्पर्धेला सुरुवात करतो. गोलंदाजीसाठी गोलंदाज सज्ज असणार आहे ऋषिकेश खारुटकर. ये गेंद थी बिल्कुल यहाँ पर बैकफुट पर जाकर खेले, गेंद जा रही है डीप गली के रीजन में गेंद जाती हुई और देखते देखते गेंद सीमा पार चार रनों के लिए। यहाँ पर बल्लेबाज सचिन फड़के अपने पारी का श्री गणेशा करते हुए अपना खाता खोला, टीम का खाता खोला। टीम की रन संख्या SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team की बगैर कोई विकेट के नुकसान पर चार। ये देखिए एक बार फिर से गैप ढूंढी, गेंद जाएगी बिल्कुल शॉट एक्स्ट्रा का और रीजन में गेंद जाती हुई गेंद सीमा पार चार रनों के लिए। बाहर चार रनों के लिए और चार रन की मदद से यहाँ पर टीम की रन संख्या अग्रसर होती हुई SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team की बगैर कोई विकेट के नुकसान पर आठ। एक शानदार शुरुआत सचिन फड़के जो होनार खिलाड़ी है, आक्रामक बल्लेबाज है और उन्होंने पहले लगातार दो गेंदों के ऊपर साबित करके दिखाया कि किस तरह की बल्लेबाजी के लिए ये खिलाड़ी जाना जाता है। ये देखिए वही दिशा में नजाकत दिखाई, गेंद जाएगी एक बार फिर से चार रनों के लिए और लगातार तीन गेंदों के ऊपर तीन शानदार चौके।
अशी पंढरी पंढरी.
और चार रन के मदद से यहाँ पर SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team के रन संख्या आगे अग्रसर होती हुई बगैर कोई विकेट के नुकसान पर बारा. आमचे नामवंत क्रिकेट समालोचक हिंदी भाषेवर एक मरा-, मजबूत पकड असणारे आमचे मनोहर पाटील वाजे खऱ्या अर्थाने, अ, यांचं आगमन झालेलं आहे. उत्कृष्ट क्रिकेट समालोचक आणि एक चांगले आता खऱ्या अर्थाने जॉबसुद्धा करतात, त्याबद्दल खऱ्या अर्थाने we are proud of you Manohar. एक चांगली संकल्पना मनोहरचा एक खऱ्या, खऱ्या अर्थाने कौतुक करावे लागेल.
ये देखिए, हल्के हाथों से गेंद को पुश किया, गेंद जाएगी थर्ड मैन सीमा रेखा के बाहर। लगातार चार गेंदों के ऊपर चार चौके और चार रन के मदद से सचिन फड़के पहुँच रहे अभिजीत सोलह पर। और इसी के साथ बल्लेबाज आउट और ये पहला करारा झटका मिलता हुआ SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team को सचिन फड़के के रूप में। और यहाँ पर बल्लेबाज सचिन की पारी हुई समाप्त, लेकिन दमदार पारी के लिए सचिन ने चार लगातार चार चौके दागे, लेकिन पांचवें गेंद के ऊपर कैच आउट होकर सचिन मैदान से बाहर लौटते हुए और ये पहला करारा झटका SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team को। हमारे साथी स्कोरर केवल ग्राम पंचायत के विद्यमान उप सरपंच कांचन पालकर हमें यहाँ पर जानकारी देते हुए कि पहला विकेट का पतन गिरा, पतन हुआ है SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team का fall of first wicket on 16 run, यानी कि 16 रन के भीतर ये पहला यहाँ पर विकेट गिरता हुआ। अब मैदान के अंदर जाते हुए नए बल्लेबाज दीपक फड़के को हम देख रहे हैं, एक अच्छे कमेंटेटर है, बिल्कुल टीम के सबसे अनुभवी क्रिकेटर है, एक अष्टपैलू क्रिकेटर दीपक फड़के अब गार्ड लेते हुए खेलने के लिए तैयार होंगे। हम पर से गार्ड लेते हुए बिल्कुल यहाँ पर अच्छा कमबैक करते हुए निश्चित रूप से ब्रेक थ्रू दिलवाया गेंदबाज ऋषिकेश खारुट करने और पहले ओवर की आखिरी गेंद फेंकने के लिए यहाँ पर ऋषिकेश तैयार होंगे। दीपक फड़के बाहर के बल्लेबाज, आक्रामकता है, बिल्कुल संयमता और आक्रामकता का एक संगम हम देखते हैं, बिल्कुल मिश्रण है ये बल्लेबाज के बल्लेबाजी में।
ये देखिए इस बार गेंद को खेलना चाहते थे फाइनल क्षेत्र में, लेकिन अंपायर का इशारा आता हुआ और की भी समाप्ति, एक पहले ओवर की समाप्ति, महंगे ओवर की समाप्ति, पहले ओवर के समाप्ति के बाद SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team की कुल मिलाकर रन संख्या बन चुकी है एक विकेट के नुकसान पर 16। इंग्रजी नवीन वर्ष, कारण आपल्या हिंदू संस्कृती आहे, मराठी जी परंपरा आहे, गुढीपाडवा या दिवशी आपण नवीन वर्षाला खऱ्या अर्थाने एक संकेत देत असतो. तर या स्पर्धेकरता ज्यांच्या माध्यमातून आपल्याला इथे स्पोर्टची सायकल पुरस्कृत करण्यात आलेले आहे आणि बैलगाडा शर्यतीमध्ये खूप मोठं ज्यांचं नाव आहे ते दीपक शेठ तवले खानाव यांचं इथे आगमन झालेलं आहे. दीपक शेठ आपलं आम्ही शिवसेना पनवेल तालुका प्रमुख चषकाच्या माध्यमातून अर्थात बिंदासभाई ठोंबरे चषक 2023 या स्पर्धेमध्ये आपलं आई गावदेवी क्रिकेट संघ खानाव यांच्या वतीने मनपूर्वक स्वागत करत आहोत. हा बघा आज दहा एकूण दहा संघ या स्पर्धेमध्ये सहभागी झालेले आहेत आणि ज्या संघाची गुणसंख्या उच्चांक असेल म्हणजे हायेस्ट स्को स्कोर असेल त्या संघाला मात्र इथे बोनस पॉईंट दिलं जाईल, अर्थात बाय दिली जाणार आहे. आणि 20 मिनिटामध्ये तुमचं खेळ पहिले सत्र संपणं गरजेचं आहे. सुरेख चेंडू हाताळण्याचा प्रयत्न गोलंदाजच्या मार्फत आपल्याला इथे बघायला मिळतो आणि निर्धाव षटक इथे खऱ्या अर्थाने एक चांगल्या, अ, उत्तम चेंडूची इथे समाप्ती झालेली आहे. बिल्कुल अच्छी गेंद थी, धीमी गेंद थी. इस बार, अ, बिल्कुल बल्लेबाज, अ, राकेश खेलना चाहते थे, दिशा देना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं हुआ. अनिकेत, ये गेंद हवा में जरूर है, मिड विकेट रीजन में गेंद है, लेकिन फील्डर वहां पर नहीं है, पहुंच में नहीं है. दूसरे रन के लिए बल्लेबाज दौड़ रहे और इन दो रन के मदद से टीम की रन संख्या यहां पर आगे बढ़ती हुई 18 पर. बावीस सहासष्ट ग्रुपच्या वतीने अनिकेतला प्रत्येक विकेटसाठी 100 रुपयाचं कॅश प्राईज असणार आहे. म्हणजे बावीस सहासष्ट ग्रुपला सुद्धा डबल टू डबल सिक्स या ग्रुपला आमच्या वतीने शुभेच्छा असतील नवीन वर्षानिमित्ताने.
ये गेंद हवा में ज़रूर है, आप मौका बन सकता है, लेकिन एक बार फिर से बिल, बिल्कुल पहुँच में नहीं है फील्डर। दो रन आसानी के साथ यहाँ पर प्राप्त करते हुए और इन दो रन के मदद से यहाँ पर राकेश पहुँच रहे चार पर टीम के रन संख्या SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team की आगे यहाँ पर अग्रसर होती हुई एक विकेट के नुकसान पर 20 आउट होने वाले बल्लेबाज सचिन फड़के 16 रन का योगदान दिया। लगातार चार गेंदों के ऊपर चार चौके दागे। शुरुआत मात्र दमदार शुरुआत की थी सचिन फड़के ने, लेकिन आप गेंदबाजी की धुरा यहाँ पर अनिकेत अनिकेत गेंदबाजी के लिए होंगे एक बार फिर से तैयार। ये देखिए अच्छी गेंद थी, धीमी गेंद थी, गेंद में उछाल कम था, टप्पा खाने के बाद अंदर की तरफ़ आई, ग्लांस करना चाहते थे, घूमकर बिल्कुल यहाँ पर फाइनल क्षेत्र में खेलना चाहते थे बल्लेबाज, लेकिन गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं हुआ। एक सफल गेंद की यहाँ पर होती हुई समाप्ति। एक अच्छा संकेत है गेंदबाज, लगातार दो गेंदों के ऊपर दो यहाँ पर चार रन आए थे ज़रूर, लेकिन उसके बाद में ये गेंद थोड़ी धीमी रखी, आगे रखा था बल्लेबाज को और इस बार बिल्कुल दिशा देना चाहते थे। हर विकेट के लिए यानी बाईस सासष्ट। ये देखिए इस बार गेंद जाएगी कवर पॉइंट क्षेत्र में, फील्डर वहाँ पर तैनात है। दूसरे रन के लिए बल्लेबाज दौड़ रहे हैं, गुड रन बिटवीन द विकेट. तीसरे रन के लिए बल्लेबाज दौड़ने की कोशिश आस, आसानी के साथ तीन रन प्राप्त करते हुए और इन तीन रन के मदद से यहाँ पर टीम की रन संख्या आगे बढ़ती हुई निश्चित रूप से SAI STAR VIHIGHAR cricket team की एक विकेट के नुकसान पर 23। बघा ब्लॅक स्क्रीन आहे तिथे आमचे बिंदासभाई ठोंबरे यांचं जे दोन कटआउट्स आहेत बघा, तिथे जे चेअर अर्थात खुर्चीमध्ये जे आमचे प्रेक्षक बसलेले आहेत, कृपया आपण लगेचच बाजूला. आणि पडदा म्हणजे आपण पाहतोय ते या स्पर्धेचं आमचं प्रतीक आहे मित्रांनो, कुणीही त्याच्यावर पाय ठेवू नये असे आप-, आपणास आम्ही ते सूचित करतो. चारी, चारी दिशाला जेवढे प्रेक्षक आहेत बघा, सीमारेषेवर जे या स्पर्धेचे जे प्रतीक आहे त्याच्यावर तुम्ही पाय ठेवू नये. ये देखिए अच्छी गेंद थी और इसी के साथ अंपायर राकेश का इशारा आता हुआ यहाँ पर ओवर की भी समाप्ति, दूसरे ओवर की भी समाप्ति. दो ओवर के समाप्ति के बाद SAI STAR VIHIGHAR cricket team के कुल मिलाकर रन संख्या बन चुकी है एक विकेट के नुकसान पर 23 यानी कि 23.
ना बिंदास भाई यो सेनेचा वाघ आला ना रुपेश ठोंबरे हा सेनेचा वाघ आला.
Thanks. इथे पाहतो खऱ्या अर्थाने डीजे मास्टरचं सुद्धा कौतुक करावं लागेल कारण ही स्पर्धा आपण पाहतो शिवसेनेचे पनवेल तालुका प्रमुख रुपेश ठोंबरे अर्थात बिंदासभाई ठोंबरे यांच्या नावाची क्रिकेट स्पर्धा. आणि बिंदासभाईंना आम्ही नागपूर जो हिवाळी अधिवेशनामध्ये देशाचे नंबर वन केंद्रीय मंत्री नितीनजी गडकरी साहेबांच्या तर गेंद हवा में जरूर है। और ये देखिए दूसरे रन के लिए बल्लेबाज दौड़ रहे, तीसरे रन के लिए दौड़ने की कोशिश, जोखिम भरा हो सकता है। और यहाँ पर बल्लेबाज राकेश को लौटना पड़ रहा है रनआउट के रूप में। असणार आहे आकाश चिंचवली विपक्ष चिपले अजित. या दोन्ही क्रिकेट संघाला चिंचवली विपक्ष चिपले या दोन्ही क्रिकेट संघाला इथे पुकार करण्यात आलेला आहे की नाणेफेकीसाठी आपल्याला संपर्क साधायचे आहे. सत्र संपण्यापूर्वी तुम्हाला नाणेफेकीसाठी संपर्क साधणं गरजेचं आहे. अब यहाँ पर मैदान के अंदर राकेश आउट होने के बाद जाते हुए नए बल्लेबाज सनी फडके मारामारी फेम खऱ्या अर्थाने दे धनाधन ये इस की बल्लेबाजी है जानता है दोस्तों. पा पहिलं सत्र तुम्हाला इथे वीस मिनिटाचा अवधी. ये देखिए इस बार गेंद जाएगी लेग स्टंप से बाहर से गुजरती हुई गेंद, अंपायर का इशारा आया, वाइड गेंद करार होती हुई अतिरिक्त रनों में हुआ इजाफा. इसे एक अतिरिक्त रन की मदद से यहाँ पर SAI STAR VIHIGHAR 11 क्रिकेट टीम की कुल मिलाकर रन संख्या बन चुकी है दो विकेट के नुकसान पर 26.
सनी, बिल्कुल अच्छी गेंद है। क्या कमाल की गेंद फेंकी थी सनी सनी ने। ये गेंद देखिए बिल्कुल तेज तरार। लगातार तीन गेंदे डॉट खेल चुके दीपक फड़के। एक आक्रामक बल्लेबाज है, एक्सपीरियंसली क्रिकेटर है, सबसे अनुभवी खिलाड़ी दीपक फड़के। ये देखिए लाउड पे लेग बिफोर अंपायर की उंगली आसमान में दीपक फड़के को लौटना पड़ रहा है और ये तीसरा विकेट गिरता हुआ SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team का अभी भी रुका हुआ स्कोर है, यानी कि तीन विकेटों के नुकसान पर 26। पासष्ट ग्रुप दुंद्रे। बघा मोरया इलेव्हन दुंद्रे क्रिकेट संघाच्या गोलंदाजाला प्रत्येक विकेटसाठी शंभर रुपयाचं कॅश प्राईज आहे। Double two double six group Dundre यांच्या संकल्पनेतून हे पारितोषिक इथे देण्यात आलेलं आहे। आप मैदान के अंदर जाते हुए दीपक फड़के आउट होने के बाद मैदान के अंदर जाते हुए नए बल्लेबाज आर्यन आर्यन और नॉन स्ट्राइकर बल्लेबाज हम सनील फड़के को देख रहे हैं कि जिनके पास क्षमता है बड़े स्ट्रोक खेलने की और ये मिडिल ऑर्डर का सबसे भरोसेमंद बल्लेबाज है। ये देखिए तारीफ करनी होगी गेंदबाज सनी की तारीफ करनी होगी। क्या शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं, कमाल की गेंदबाजी है। मान यहाँ पर आप बड़ा स्ट्रोक खेलने की या आज़ादी नहीं दे रहे SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team के बल्लेबाजों को। क्या शुरुआत हुई थी, एक दमदार शुरुआत हुई थी SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team की। ये देखिए एक गेंद भी डॉट, कमाल की शानदार गेंदबाजी, लेंथ लाइन और दिशा के ऊपर पूरी तरह से नियंत्रण रखते हुए निश्चित रूप से, और यहाँ पर नतीजा आया डॉट गेंद की हुई समाप्ती। यानंतरची लढत असणार आहे चिंचवली विपक्ष चिपले, नाणेफेकीसाठी संपर्क साधायचे आहे। ये देखिए इस बार गेंद को खेला है मिड ऑफ के रीजन में गेंद जाती हुई, फील्डर वहां पर तैनात है। एक ही रन दूसरे रन के लिए बल्लेबाज दौड़ रहे और ये क्या जरूरत थी, और इसके साथ बल्लेबाज रन आउट। ये चौथा झटका मिलता हुआ SAI STAR VIHIGHAR 11 cricket team को।
आदरणीय महेंद्र दलवी साहेबांचे एक अतिशय निकटवर्तीय म्हणून परिचित असणारे शिवसेना पनवेल तालुका प्रमुख बिंदादादा ठोंबरे अर्थात रुपेश ठोंबरे यांच्या संकल्पनेतून तयार झालेली आई गावदेवी क्रिकेट संघ खानाव आयोजित शिवसेना पनवेल तालुका प्रमुख चषक दोन हजार तेवीस. बघा कांचन पालकर आम्हाला इथे इन्फॉर्मेशन देतात पूर्णतः. पहिल्या ज्यावेळेस फलंदाजीला SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट संघ मैदानामध्ये दाखल झाला होता प्रथमतः चार चेंडूवर चार चौकारांच्या आतषबाजी मात्र इथे सचिन फडकेच्या माध्यमातून आपल्याला बघायला मिळाली. आणि नंतरच्या मात्र चौदा चेंडूमध्ये अकरा धावा त्यांना खऱ्या अर्थाने ते बनवता आलेले आहेत. म्हणजे कांचन पालकर अतिशय एक अचूक माहिती आमच्यापर्यंत पोहोचवण्याचं काम करतात निश्चित स्वरूपात. शेवटचा षटक असणार आहे आणि या षटकाचा जर विचार केला गोलंदाज होता सनी चौधरी त्यांनी चार धावा खर्च केल्या आणि एका फलंदाजाला तंबूचा रस्ता घरचा रस्ता दाखवण्याचं काम त्याच्या गोलंदाजीच्या माध्यमातून आपल्याला बघायला मिळालं. एक सुरेख पृथक्करण गोलंदाजीचं मात्र त्याच्या माध्यमातून इथे आपल्याला बघायला मिळालं. आता मात्र गोलंदाजीमध्ये परिवर्तन असणार आहे. शेवटचं षटक हाताळण्याकरता इथे गोलंदाज आपण पाहतो. म्हणजे मोरिया इलेव्हन दुंद्रे क्रिकेट संघाचं गोलंदाज राज चौधरी. राज गेंदबाजी के लिए तैयार सामना करेंगे सनील फड़के। और ये गेंद लेग स्टंप से कभी बाहर से गुजरती हुई गेंद बिल्कुल अंपायर राकेश पाटिल यहाँ पर इशारा करते हुए कि वाइड गेंद करार अतिरिक्त रनों में हुआ इजाफा इसे एक तीसरे अंपायर की यहाँ पर मांग कर चुके हैं। तीसरे अंपायर मैदान के अंदर बिल्कुल संपर्क करे, संपर्क करेंगे। सचिन मुंडे यांना तिसरे आमचे ऑर्गनायझर कमिटी मेंबर्स आहेत सचिन दादा मुंडे. एकच वादा आमचा सचिन दादा. सचिन दादा तिसऱ्या पंचांच्या भूमिकेत खऱ्या अर्थाने मैदानामध्ये स्वतः मॅच रेफरी आहेत मॅच मॅच रेफरी पंच. कारण मॅच रेफरी म्हटलं ना कांचन पालकर आहेत मनोहर आहेत आमच्या समेत सागर मांडवकर. आगमन झालेलं आहे आणि फाईव्ह वन फाईव्ह वन आमचे मित्र पांडुरंग दादा पाटील एक समाजसेवक आहे, त्यांचं आगमन झालेलं आहे. क्रिकेटला धर्म मानणारे व्यक्तिमत्व पांडुरंग पाटील, आपलं मनपूर्वक स्वागत आहे. गेंदबाजी के लिए गेंदबाज, ये देखिए अच्छी गेंद थी, कमाल की गेंदबाजी, शानदार गेंदबाजी, शातिर गेंदबाजी, एक डॉट गेंद की यहाँ पर होती हुई समाप्ति। क्या शुरुआत हुई थी, दमदार शुरुआत SAI STAR VIHIGHAR 11 क्रिकेट टीम ने पहले ओवर में स-, पहले ओवर में 16 रन बनाए थे। लगातार 4 गेंदों के ऊपर सचिन ने 4 चौके दागे जरूर, लेकिन अब नैया बीच भंवर में और इसी के साथ क्लीन बोल्ड। जिस बल्लेबाज के ऊपर टीम निर्भर करती है वो बल्लेबाज सनी भी क्लीन बोल्ड आउट होकर पैवेलियन का रास्ता नापते हुए। यहां पर यह पांचवा विकेट मैदान से बाहर लौटता हुआ सनील फड़के की पारी हुई यहां पर समाप्त। प्रत्येक गोलंदाजाला बघा, प्रत्येक विकेटसाठी मोरया 11 दुंदरेपाडा क्रिकेट संघाच्या गोलंदाजाला बावीस सहासष्ट अर्थात डबल टू डबल सिक्स ग्रुपच्या वतीने प्रत्येक विकेटसाठी 100 रुपयाचं कॅश प्राईज आहे. 200 रुपयाचं आता मात्र नवीन वर्ष असल्याने, भले आपल्या हिंदू संस्कृतीमधला नवीन वर्ष नाही आहे परंतु इंग्रजी वर्ष म्हणून या वर्षाचं स्वागत केलं जातं आणि आपली जी संस्कृती आहे ती आपण गुढी पार-, अ, गुढीपाडवा आहे त्या खऱ्या अर्थाने दिवशी एक शुभ संकेत देत असतो. नवीन पर्व नवीन वर्षाला आपण सुरुवात करत असतो. परंतु काल जल्लोषमध्ये ज्याने ज्याने स्वागत केलं रात्री त्या सर्वांचं आम्ही कौतुक करू. खऱ्या अर्थाने निरोप दिला 2022ला. ये देखिए गेंद को पूरी तरह से बाहर भेजना चाहते थे, गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं हुआ. प्रदीप है बिल्कुल दीपक फड़के के भाई, और गेंदबाज का भी हम जिक्र जरूर करेंगे. अभी भी रुका हुआ स्कोर है यानी कि 28. गेंदबाजी के लिए एक बार फिर से गेंदबाज होंगे तैयार, राज चौधरी गेंदबाजी के लिए तैयार, सामना करेंगे प्रदीप. ये देखिए घी गिरा तो भी खिचड़ी में, और यहां पर प्रदीप शून्य पर विदाउट स्कोर पर लौटते हुए और ये, हाँ, शून्य पर आउट होकर पैवेलियन का यहाँ पर पैवेलियन का रास्ता नापते हुए पैवेलियन, अ, की तरफ लौटते हुए अभी भी रुका हुआ स्कोर है 28.
बाद होऊन तंबूचा रस्त्याकडे वाटचाल करत असताना आपल्याला बघायला मिळतो मैदानामध्ये. कांचन जर आपण विचार केला फोर फाईव्ह पंचेचाळीस नंबरची जर्सी म्हटली तर क्रिकेटमध्ये नेहमी क्रिकेट जगतामधले एक चर्चेत नंबर म्हणून हा ओळखला जातो खरं क्रमांक ओळखला जातो. आज अठरा नंबरपेक्षा पंचेचाळीस नंबरची जर्सी आपल्याला अनेक तरुण खेळाडूमध्ये सर्वाधिक जास्त बघायला मिळतो. तर एक बार फिर से गेंदबाजी के लिए गेंदबाज तैयार होंगे. ये देखिए और इसी के साथ डॉट गेंद आणि इथे मनोरामचे पाटील आहेत. एक उत्कृष्ट समालोचक ते आता आम्हाला इथे पुन्हा एकदा इन्फॉर्मेशन देतात की फोकस करतात केंद्रित करतात की पंचेचाळीसपेक्षा अठरा क्रमांकाची जर्सीकडे लोक जास्त केंद्रित केलं जातं. परंतु या दोन्ही जर्सी आहेत ना हे भारतीय क्रिकेट संघाच्या दृष्टिकोनातून लोकप्रिय जर्सी आहेत. क्रमांक इथे मात्र फलंदाज बाद. लव.
मान्यवरांचा यथोचित सन्मान इथे केला जाईल. एक दोस्तीच्या दुनियातील राजा माणूस आणि महाराष्ट्रामध्ये बैलगाडा शर्यतीमध्ये खूप मोठं ज्यांचं नाव आहे आणि बैलगाडा शर्यतीला आपलं धर्म मानणारे व्यक्तिमत्व सुप्रसिद्ध बैलगाडा मालक दीपक शेठ तवले यांचा यथोचित सन्मान. खानाव गावची यवन जोडी संदीप दादा पाटील आणि लहूदादा पाटील यांच्या शुभ हस्ते दीपक शेठ तवले. बघा त्रिवेणी संगम आमचा सूरज करुणोक लहूदादा पाटील आणि संदीप दादा पाटील यांच्या शुभ हस्ते भगवा वस्त्र अलंकार पुष्पगुच्छ आणि या स्पर्धेचं तालुका प्रमुख चषकाचं सन्मान चिन्ह देऊन सन्मान्य दीपक शेठ तवले साहेबांचं स्वागत इथे केलं जात आहे. यानंतरचा सन्मान असेल पांडुरंग पाटील यांचा यथोचित सन्मान इथे केला जाईल. सूर्यदादा आपण त्यांचा सन्मान इथे करायचा आहे. पांडुरंगदादा पाटील खानाव क्रिकेट संघ ज्या ज्या ठिकाणी खेळण्यासाठी जात असतो आणि त्या त्या वेळेस आपल्या संघाचे खंबीर पाठीराखे म्हणून परिचित असणारे क्रिकेटला धर्म मानणारे व्यक्तिमत्व आमचे मित्र पांडुरंगदादा पाटील यांचा यथोचित सन्मान शिवसेनेचे खानावगाव शाखा प्रमुख आमचे मित्र सूरज कर्णूक यांच्या शुभ हस्ते स्वागत इथे केलं जात आहे. मी पुन्हा एकदा सर्व खेळाडू सर्व मान्यवरांचा शिवसेना पनवेल तालुका प्रमुख आदरणीय रुपेश दादा ठोंबरे अर्थात बिंदासभाई ठोंबरे यांच्या वतीने मनपूर्वक आभार इथे व्यक्त करत आहोत. तर या स्पर्धेकरता बघा स्पोर्टचे ब्रँडेड शूज ज्यांच्या माध्यमातून इथे पुरस्कृत करण्यात आलेले आहे ते खानाव ग्रामपंचायतीचे माजी सरपंच लहू शेठ पाटील यांच्या वतीने या स्पर्धेकरता पाच हजार एक रुपयाचं आर्थिक सहकार्य ते करण्यात आलेलं आहे. त्यांचा आम्ही पुन्हा एकदा शिवसेना पनवेल तालुका प्रमुख चषकामध्ये सरचे इथे आभार व्यक्त करत आहोत. तर रुपेश फुलोरे आणि साजन फुलो फुलोरे भोकरपाडा यांच्याकडून स्पर्धेला शुभेच्छा आलेल्या आहेत. आणि एकवीस ते बावीस जानेवारीला स्वर्गीय बाबू आशा पाटील स्मृती चषकाचं आयोजन सुद्धा भोकरपाडा गावातील क्रीडानगरीमध्ये आयोजन करण्यात आलेलं आहे. आणि त्या स्पर्धेकरता प्रथम पारितोषिक असेल पन्नास हजार रुपये आणि द्वितीय पारितोषिक पंचवीस हजार रुपये. पुन्हा एकदा रुपेश फुलोरे तुमच्या स्पर्धेकरता खानागावातील आम्हा सर्व सहकाऱ्यांच्या वतीने मनपूर्वक शुभेच्छा.
Thank you. Hello.
स्पर्धेकरता सर्व ट्रॉफ्या ज्या पुरस्कृत करण्यात आलेल्या आहेत स्वर्गीय प्रदीप खंडू पाटील यांचे एक अविस्मरणीय आठवण म्हणून त्यांचे छोटे बंधू आमचे मित्र संदीप दादा पाटील यांच्या माध्यमातून ट्रॉफ्या पुरस्कृत करण्यात आलेल्या आहेत. संदीप दादा तुमचा पुन्हा एकदा आम्ही ते आभार इथे व्यक्त करताना बोलतो मनोहर पाटील वाजे यांच्याकडे.
Thank you, thank you so much. यहाँ पर आए
बघा यानंतरची लढत असणार आहे चिंचवली म्हणजे आकाश शेलके यांचा संघ असणार आहे. आणि चिपले अजित तुमच्या संघाला पहिले सत्र सत्र संपण्यापूर्वी येणं गरजेचं आहे. अन्यथा सामना चार षटकांच्या ऐवजी तीन षटकांचा खेळवला जाईल. प्रत्येक सामना चिंचवली क्रिकेट संघाचं आगमन झालेलं आहे. चिपले क्रिकेट संघाने लगेचच आपली उपस्थिती ते वेळेवर उपस्थित राहायचे आहे. ओटो Manohar Patil.
Thank you, thank you so much sir. I Gavdevi cricket club Khanav इनके तरफ से आयोजित तालुका प्रमुख ट्रॉफी बिंदास भाई ठोमरे इनके नाम से जाने जाने वाली है ये प्रतियोगिता। आज इस प्रतियोगिता का आगाज है दोस्तों। सभी दर्शकों को नए साल की भी ढेर सारी शुभकामनाएं। शानदार मुकाबले का आगाज भी हुआ था, लेकिन वीगर क्रिकेट टीम के लिए अंजाम अच्छा नहीं हुआ। कांचन भाई पालकर, आप हमेशा आपके आगाज से नहीं अंजाम से पहचाने जाते हो। आप शुरुआत कैसे करते हो, इससे ज्यादा फिनिश कैसे करते हो, ये मायने रखता है। बिल्कुल जिस तरीके से सचिन ने शुरुआत की थी, लेकिन सचिन के आउट हो जाने के बाद दीपक फड़के और प्रदीप फड़के बिल्कुल नाकाम रहे मैदान के अंदर। एक ओवर लगभग छह गेंदे डॉट निकली थी और इसी का नतीजा है उनतीस रनों का टारगेट है मैदान के अंदर, लेकिन पहली गेंद के ऊपर विकेट आया है। कुछ तो है मुकाबले में, कोशिशें जरूर जारी रहेगी, लेकिन इस बार दिशा से भटके। ये गलतियां, ये आपको सबक लेना होगा। ये छोटी-छोटी गलतियां है, इससे आपको सबक लेना होगा, क्योंकि इंसान हमेशा छोटे पत्थरों से नहीं बड़े पहाड़। तीसरे अंपायर की मांग की जा रही है।
बघा जे झाडावर लहान लहान मुलं खऱ्या अर्थाने क्रिकेटचा आनंद घेतात बघा. वन विभागाच्या वतीने सूचना करण्यात आलेल्या आहे की झाडाला दुखापत होता कामा नये. कृपया आपण लगेच खाली उतरायचे आहे.
Thank you so much और एक और सफलता है मैदान में। थोड़ी सी गति में मिश्रण किया था, बाहर की तरफ गेंद निकल रही थी, नतीजा हमारे सामने आया। पहली गेंद के ऊपर सफलता, दूसरी गेंद के वाइड थी और उसके बाद आई एक और सफलता। दो विकेट के नुकसान के ऊपर ये थोड़ी सी धीमी शुरुआत मैं कहूंगा दुंदरेपाड़ा टीम के माध्यम से 29 रनों का पीछा करते हुए। पर एक प्लानिंग के तहत चलेगी, रणनीति बनाकर चलेगी, क्योंकि जिस तरीके से कहा जाता है ना कि लड़ाइयां नहीं जीती जाती तंत्र मंत्र और यंत्र से, लड़ाइयां जीती जाती है षड्यंत्र से, और वो षड्यंत्र, वो प्लानिंग आपके अंदर होनी चाहिए। जब आप रणनीति के तहत उतरोगे, प्लान ए यहां से पूरी तरीके से फेल रहा दुंदरेपाड़ा क्रिकेट टीम का, प्लान भी आपके पास होना चाहिए। यहां से शुरुआती झटके मिले हैं, इन शुरुआती झटकों से उभरना होगा। 29 रनों का टारगेट है, सिंगल डबल से भी आप जा सकते हो, लेकिन प्लानिंग किस प्रकार से रहेगी। अगली गेंद आएगी सनील की, ये गेंद एक और सफलता है, बैक टू बैक ये दूसरी सफलता। बिल्कुल एक गेंद वाइड गई थी सनील फड़के मैदान के अंदर, आग उगलती हुई गेंदबाजी, तीन विकेट खोए अब तक इस सफर में दुंदरेपाड़ा टीम ने।
चिपले क्रिकेट संघाचे संघनायक आणि चिंचवली क्रिकेट संघ नाणेफेकीसाठी संपर्क साधायचा आहे. O two Manohar Patil Baje.
Thank you, thank you so much. जिस तरीके से कहा जाता है ना कि उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, यदि जिद हो जीतने की तो हार भी हरा नहीं सकती। और वही कोशिश मैदान के अंदर SAI STAR VIHIGHAR cricket team के माध्यम से बैक टू बैक सफलता सनील फड़के के नाम। एक रन के ऊपर तीन विकेट खो दिए हैं दुंदरेपाड़ा क्रिकेट टीम ने। अब पारी को संवारना भी है, सजाना भी है और मैदान के अंदर आगे भी बढ़ना है। किस प्रकार से सोच रखेंगे, रवैया किस प्रकार का होगा, यह भी देखने वाली बात है। सनील की अगली गेंद ऑन हैट्रिक। इस बार तेजी हमने देखी, पेस हमने देखी, रफ्तार से वार कर रहे हैं मैदान के अंदर। खुद ने रोका इस गेंद को मिड ऑन के क्षेत्र में। एक रन, पहला रन जो बल्ले से आया मैदान में और टीम की रन संख्या जाकर पहुंची है। चार गेंदें गुजर चुकी है, दो रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर 29 रनों का पीछा करने के लिए उतरी है। इस प्रतियोगिता का यह पहला मुकाबला है और जितने लो स्कोरिंग के मुकाबले हम देखते हैं, हमेशा से ही सस्पेंस भरे देखते हैं, थ्रिलर मुकाबले हम देखते हैं, दिल धड़काने वाले मुकाबले हम देखते हैं और उसी तरीके की शुरुआत क्या हो पाएगी इस टूर्नामेंट की, ये भी देखने वाली बात है। ये रात का सफर हमने देखा था, जिस तरीके से शबनम भी गिरी थी, थोड़ी सी ठंडी हवा है मैदान के अंदर चलती हुई और यहाँ पर गेंदबाजों को यकीनन मदद मिलेगी। पहले कुछ घंटों के लिए, और उसके बाद जैसे जैसे धूप खिलती चली जाएगी यहाँ पर बल्लेबाज भी हावी होते चले जाएंगे। छोटी सीमा रेखा है, यदि बल्ले के ऊपर गेंद सही से टकराएगी तो आप बाउंड्री क्लियर कर सकते हो, लेकिन सोच क्रि-, किस प्रकार की होगी। क्रिकेट में जैसे कहा जाता है नेवर गिव अप, कभी भी हार मत मानो, वो लड़ने का जज्बा आपके अंदर होना चाहिए। और ये 29 रनों का टारगेट का पीछा करते हुए लड़खड़ा रही है पारी दुंदरेपाड़ा क्रिकेट टीम की। सजाना है यहां से, संवारना है पारी को। गेंदबाजी के लिए सनील तैयार, राउंड द विकेट. हल्के हाथों से इस गेंद को खाली दिशा देने का काम किया था, जब तक गेंद को पकड़ा जाता सिंगल से ज्यादा कुछ नहीं है। एक एक रन के लिए संघर्ष जारी है, तड़प रहे हैं मैदान के अंदर, रनों की भूख तो नजर आ रही है लेकिन यहां से रन मिल नहीं रहे। मानो चौकीदारी कर रहे हो, पहरेदारी कर रहे हो, पेट्रोलिंग जारी है मैदान के अंदर, एक भी बड़ा स्ट्रोक अटेम्प्ट करने नहीं दिया। और जो प्रेशर बनाया है ऋषिकेश के ऊपर, ऋषिकेश ने खाता जरूर खोला है लेकिन ऋषिकेश का मैदान के अंदर मौजूद रहना बेहद जरूरी है दुंदरेपाड़ा क्रिकेट टीम के लिए। 29 का टारगेट था, 3 रन बने हैं, अंतिम गेंद आएगी इस पहले ओवर की। गेंदबाजी में सनील तैयार, पांचवें नंबर के खिलाड़ी सनी चौधरी मैदान के अंदर ऑन स्ट्राइक। काफी तेजी के साथ ये गेंद डिलीवर हुई थी, शॉर्ट स्क्वायर लेग से गेंद ट्रैवल होती हुई जब तक मिड विकेट का खिलाड़ी जाता गेंद को फील्ड कर पाता। यही सोच रखनी है आपको, हर एक गेंद के ऊपर चौका छक्का नहीं मिलेगा, सिंगल डबल पर भी ध्यान देना है। पहले ओवर की हुई समाप्ति और पहले ओवर ने हमें जताया कि इस मुकाबले में विहीघर क्रिकेट टीम ने अभी हार नहीं मानी, दोनों टीमें बैलेंस है। पहले ओवर की समाप्ति के बाद 3 विकेट के नुकसान के ऊपर दुंदरेपाड़ा टीम 4 रन, 5 रन। पहले ओवर हमने सनील का देखा था, शानदार और जानदार शुरुआत हमने मैदान में देखी सनील के माध्यम से। पहली गेंद के ऊपर सफलता, कंपलसरी चेसिंग इस टूर्नामेंट का नियम है। मोरिया 11 दुंदरेपाड़ा और SAI STAR VIHIGHAR, इन दोनों टीमों के बीच में चलता हुआ ये दिलकश नजारा मैदान के अंदर हम देख सकते हैं। टीम की रन संख्या है टोटल 5 रन। अब यहां से समीकरण बनेगा 18 गेंदे और जीतने के लिए जरूरत है 24, 24 की आवश्यकता है। लेकिन विहीघर क्रिकेट टीम को हार मंजूर नहीं है, दोनों टीमें जीतने, जीत के इरादे से उतरी है। शुरुआत अच्छी करना चाहते हैं, नए साल की जीत के साथ तोहफा देना चाहते हैं अपनी टीम को, लेकिन किस प्रकार से रवैया अपनाएंगे। आने वाली 18 गेंदे और जीतने के लिए जरूरत है 24, 24 रन की जरूरत। गेंदबाजी के लिए आएगा गेंदबाज दीपक फड़के, जो टीम के सबसे ताकतवर गेंदबाज है, लेकिन उनके सामने किस प्रकार से सोच होगी ये भी देखने वाली बात है। टॉस के लिए संपर्क करना है चिपले टीम और, अ, चिंचवली दोनों टीम के कप्तान से गुजारिश है टॉस के लिए संपर्क करना है, कप्तान को आना है, मैं आकाश से गुजारिश करूँगा। मैदान के अंदर हम यकीनन लौट चलेंगे दोस्तों। दीपक इस मर्तबा तैयार है 18 गेंदे और जीतने के लिए जरूरत है 24 की आवश्यकता। ये गेंद कहां पर कर दी, जिस तरीके से टाइट गेंदबाजी पहले ओवर में देखी थी हमने सनील की, दीपक फड़के बल्ले से रन नहीं बने, यहाँ पर दबाव साफ नजर आता बा, गेंद लेग स्टिक के बाहर डिलीवर होती हुई एक रन का इजाफा होता बा। टीम की रन संख्या जाकर पहुंची है छह रनों के ऊपर। जिस तरीके से कहते हैं ना कि जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, ये आसमां भी आएगा जमी पर, बस इरादों में जीत की गूंज होनी चाहिए। वो जीत की भूख, वो जिद आपके अंदर क्या नजर आएगी। पहली गेंद वाइड आई है, थोड़ा सा प्रेशर रिलीज होगा ऋषि के स्ट्राइकर एंड के ऊपर। बल्ले का अंदरूनी किनारा जरूर लगा, स्क्वायर लेग में खिलाड़ी तैनात है। पावर प्ले की बंदिश अब हट चुकी है, पांच खिलाड़ी तीस गज के बाहर हमें नजर आएंगे। सिंगल के मदद से छोर बदलेंगे बल्लेबाज। ऋषिकेश मैदान के अंदर मौजूद है, सिंगल डबल से पारी को आगे बढ़ाया जा रहा है। सात रनों के ऊपर पारी पहुंच चुकी है। पहले ओवर में आए थे पांच रन, दीपक फड़के का ओवर, पहली गेंद वाइड और उसके बाद सिंगल हमने देखी। टीम की रन संख्या की बात करेंगे तो सात रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। विकेट हैट्रिक के लिए दीपक जी तवले इनके माध्यम से दीपक फड़के इनके लिए पांच सौ रुपए का इनाम है। कोशिशें जरूर है, पर्दे का पीछे का किरदार निभाया जा रहा है और बिल्कुल यदि दीपक फड़के विकेट हैट्रिक लेते तो महागुरु गड़गे सर इनके माध्यम से भी 500 का इनाम है। मैदान के अंदर हम यकीनन लौट चलते हैं, मैदान के अंदर हम जरूर जाएंगे। गेंदबाजी के लिए तैयार दीपक, लोअर फुल टॉस ये गेंद है, खिलाड़ी तैनात है शॉर्ट पॉइंट में, एक रन का इजाफा होता है। अब सनी चौधरी के लिए भी इनाम है, चौके के लिए बाईस छियासठ ग्रुप इनके ओर से 200 का इनाम है। मैदान के अंदर हम जरूर जाएंगे दोस्तों। सिंगल डबल से पारी आगे बढ़ाई जा रही है। टीम की रन संख्या टोटल जाकर पहुंची है आठ रनों के ऊपर। पहली गेंद वाइड आने के बाद अच्छा कमबैक है, दाएं और बाएं हाथ का कॉम्बिनेशन मैदान के अंदर जारी है। फील्ड भी थोड़ी सी मुशक्कत करती हुई नजर आ रही है SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट टीम की। लेकिन अच्छी बात यह है कि पहले ओवर में जो तीन विकेट गिरे उन शुरुआती झटके से अभी भी उभर नहीं पाई है, क्योंकि बड़ा स्ट्रोक अभी तक आया नहीं, एक भी चौका नहीं पारी में, एक भी छक्का नहीं अब तक, और नतीजा हमारे सामने है। टीम की रन संख्या टोटल है आठ रन। चिपले टीम का कप्तान, टॉस के लिए आपको तुरंत संपर्क करना है। मुकाबला समाप्त होने के पहले आप यदि टॉस के लिए नहीं आएंगे तो आपको यहां से पेनल्टी का सामना करना पड़ेगा, ध्यान रखना है दोस्तों आपको। मैदान के अंदर हम जाएंगे जरूर। गेंदबाजी के लिए दीपक फड़के एक बार फिर से तैयार है। थोड़ा सा स्लो मुकाबला चल रहा है, मैं SAI STAR VIHIGHAR टीम से गुजारिश करूंगा मुकाबला थोड़ा सा फास्ट खेलना है आपको। अगली गेंद आएगी, गति में मिश्रण करने की कोशिश है, पीछे इसी स्ट्रोक के लिए खिलाड़ी भी तैनात है। जब तक गेंद तक पहुंच पाते, खतरा उठाया और दो रन का इजाफा होता है। आखिरकार पहुंच तो जरूर गई है, लेकिन रनिंग बिटवीन द विकेट, यदि आप, आपको हमेशा दूसरे रन के लिए तैयार रहना है। दो रन का इजाफा होता हुआ, दो रनों के मदद से पारी आगे पहुंचेगी। टीम की रन संख्या जाकर पहुंची है दहाई के आंकड़े को छूते हुए। नौ गेंदों का सफर हमने देखा। टीम की रन संख्या है टोटल दस रन, तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। गेंदबाजी के लिए दीपक फड़के सामने है ऋषिकेश खारुटकर। तीन गेंदें ऋषि ने खेली है, चार का योगदान है। राउंड द विकेट, उसी क्षेत्र में गेंद फिर से घुमाने का प्रयास था, हल्की सी मिसफील्ड, फिर भी रन मिलेगा केवल सिंगल। सिंगल से ज्यादा कुछ नहीं है। अब बाउंड्री ढूंढनी है, एक बाउंड्री प्रेशर रिलीज करेगी। चार गेंदें पूरी हो चुकी है इस ओवर में। टीम की रन संख्या है टोटल ग्यारह रन। तो बिल्कुल यहां से आयोजकों का एक स्ट्रिक्ट वार्निंग है दोनों टीम को, चिंचोली और चिपले क्रिकेट टीम। इस ओवर के बाद यदि आपके मुकाबले का टॉस नहीं होगा तो आपका मुकाबला केवल तीन ओवर का है। मैदान के अंदर हम जरूर जाएंगे दोस्तों। ये स्ट्रिक्टली वार्निंग है आपके लिए, क्योंकि डिसिप्लिन क्रिकेट में होना बेहद जरूरी है दोस्तों। दिए हुए समय में आपको यहाँ पर हाजिर रहना है। मैदान के अंदर हम जरूर चलेंगे। दीपक फड़के एक बार फिर से तैयार है। स्ट्राइक रन के ऊपर बल्लेबाज है सनी, सनी चौधरी, पांचवें नंबर के खिलाड़ी। ये गेंद हमने देखी, तेज थी ये गेंद, हल्की सी पिछली कुछ गेंदें मिश्रण किया था पारी में, गेंदबाजी में, लेकिन उसके बाद ये गेंद तेज करी, पेस से बीट किया इस बार। ग्यारह रनों के ऊपर पारी संघर्ष करते हुए उनतीस रनों का टारगेट है। अभी भी जीतने के लिए तेरह गेंदें बची है और अट्ठारह रन की जरूरत है गेंदबाजी में। अंतिम गेंद आएगी दूसरे ओवर की, दीपक फड़के गेंद सनी के लिए। अच्छा स्ट्रोक है ये, पीछे खिलाड़ी तैनात, छोटे कद का खिलाड़ी, लेकिन कैच को लपक लिया। सफलता मिलेगी SAI STAR VIHIGHAR टीम को। मुकाबले में वो अभी भी जिंदा है। अंतिम गेंदे बचेगी बारह और जीतने के लिए जरूरत है अट्ठारह रनों की जरूरत।
बारा चेंडू आणि अठरा धावांची गरज असणार आहे. नाणेफेकी केली जाईल. दीपक शट तवले बैलगाडा शर्यतीमध्ये खऱ्या अर्थाने सुप्रसिद्ध बैलगाडा मालक आणि बैलगाडा शर्यतीला आपला धर्म मानणारे व्यक्तिमत्व दीपक शेठ तवले यांच्या शुभ हस्ते श्रीराम क्रिकेट संघ चिंचवली आणि चिपलाई इलेव्हन चिपले क्रिकेट संघाच्या दरम्यान नाणेफेक केली जात आहे. दीपक शेठ तवले यांच्या शुभ हस्ते नाणेफेकी केली जात आहे. नाणेफेकीचा कौल चिंचवली श्रीराम इलेव्हन चिंचवली क्रिकेट संघाने जिंकलेली आहे. आणि आज लगेचच दीपक शेठ तवले हे बार्डी येथे बैलगाडा शर्यतीसाठी रवाना होणार आहेत.
रामचंद्र मुंडे यांचं आगमन इथे झालेलं आहे. यावं व्यासपीठावर आपलं स्वागत आहे. O to Manohar Patil.
Thank you thank you so much बारह गेंदे जीतने के लिए 18 रन की जरूरत है। कौन जीतेगा बाजी? कौन जीतेगा मुकाबला? नए साल का स्वागत जीत के साथ कौन कर पाएगा? यह भी देखने वाली बात है। क्या है नतीजा? क्या है मुकाबले में? क्या इस कहानी में कोई रोचक मोड़ अभी भी बाकी है? आने वाली गेंदे 12 दोस्तों, और जीतने के लिए जरूरत है 18 रनों की जरूरत है। शानदार लड़ाई, सक्सेस की एक खास बात होती है दोस्तों कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा होती है और यहां से मेहनत आपको करनी है। 12 गेंदे 18 रन की जरूरत मुकाबला जीतने के लिए और गेंदबाजी में आएगा गेंदबाज राकेश पाटिल। स्ट्राइकर एंड के ऊपर बल्लेबाज मौजूद है ऋषिकेश खारुटकर, उनका साथ निभाएंगे सुनील मैदान में। ये गेंद हमने देखी है, बल्ले का बाहरी किनारा है, खिलाड़ी वहां पर मौजूद है, एक और सफलता है। बची है 11, जीतने के लिए 18 की जरूरत है। यदि मुकाबला Morya 11 DUNDAREPADA क्रिकेट टीम जीतती है तो साई डीजे इनके माध्यम से दो हजार रुपए का कैश प्राइज है दुंदरेपाड़ा टीम के लिए। मैदान के अंदर हम जरूर जाएंगे और जो कैच लपका था रोशन फड़के, इनके लिए जो छोटे कद का खिलाड़ी है तो बिल्कुल दो पचास के नोट है, सौ रुपए का इनाम है दीपक जी तवले इनके माध्यम से। जगदीश जी चौधरी इनके माध्यम से अनिकेत के लिए छक्के के लिए पांच सौ का इनाम है। मैदान के बाहर से हौसला अफजाई तो की जा रही है, लेकिन ये पर्दे का पीछे का किरदार क्या यहां से मैदान के अंदर हम जाएंगे जरूर। अंतिम गेंदे बची है 11, जीतने के लिए 18 की जरूरत है। ये गेंद ऑफ स्टिक के बाहर से गुजरी, थोड़ी सी दिशाहीन गेंदबाजी, थोड़ा सा प्रेशर रिलीज जरूर होगा। अभी तक मैदान के अंदर मौजूद है सुनील और अनिकेत मैदान में। आधी सेना पवेलियन में वापस लौट चुकी है, पांच खिलाड़ी खोए हैं, गेंदे बची है अब 11, जीतने के लिए 17 की जरूरत है। मैदान के अंदर हम जाएंगे जरूर। गेंदबाजी में राकेश पाटिल, मिस टाइमिंग स्ट्रोक है, पीछे खिलाड़ी तैनात है, एक रन तो जरूर मिलेगा, दूसरे की कोशिश है और दो रन का इजाफा होता हुआ और दो रन के मदद से टीम की रन संख्या आगे बढ़ेगी। आंकड़ों का गणित थोड़ा सा आसान होगा दुंदरेपाड़ा टीम के लिए। आने वाली 10 गेंदे जीतने के लिए 15 रन की जरूरत है। किसकी तरफ यह मुकाबला जाएगा, क्या नतीजा आएगा, क्या मुकाबले में जान अभी भी बाकी है, क्या SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट टीम मुकाबला यहां से खींच सकती है? उनतीस रनों का टारगेट था, शुरुआत अच्छी नहीं रही थी Morya 11 DUNDAREPADA क्रिकेट टीम की, लेकिन उसके आगे का सफर हमने देखा। पूरी तरीके से दोनों टीमें संघर्ष करती भी, मेहनत करती भी, पसीना बहा रहे मैदान के अंदर। जीत चाहिए हर हाल में। अंतिम गेंदे 10 और जीतने के लिए 15 की जरूरत है। गेंदबाजी में राकेश पाटिल। ये गेंद तेजी थी, टप्पा गिरने के बाद हल्की सी बाहर की तरफ निकली। डॉट गेंद की समाप्ति होते हुए नौ गेंदे जीतने के लिए जरूरत है 15 रन की आवश्यकता। क्या नतीजा आएगा मुकाबले में? शानदार लड़ाई, शानदार मुकाबला मैदान के अंदर जारी है। नौ गेंदे जीतने के लिए 15 रन की जरूरत है। राउंड द विकेट से गेंदबाज तैयार राकेश पाटिल। एक और गेंद हमने देखी, तेज निकली, तीर की तरह सीधी निकली, विकेट कीपर के हाथों में बैक टू बैक डॉट गेंदे। प्रेशर बढ़ता हुआ, दबाव बढ़ता हुआ बल्लेबाजी के ऊपर। अंतिम गेंदे 8 और जीतने के लिए 15 रनों की और जरूरत है। शानदार गेंदबाजी, गेंदबाजी की जितनी तारीफ करे SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट टीम की उतनी कम है। 8 गेंदे 15 रन। गेंदे आ रही है, बल्ला घुमा रहे, गेंद के ऊपर नजरें नहीं है, पैर नहीं चल रहे, इतने आसान नहीं है बल्लेबाजी विकेट के ऊपर, क्योंकि जिस तरीके से शुरुआत हुई थी, जिस तरीके से सनील ने एक के बाद एक झटके दिए थे दुंदरेपाड़ा टीम ने, अब प्रेशर बढ़ता हुआ अनिकेत के ऊपर। लगातार 3 गेंदे डॉट खेली है, 7 गेंदे 15 रन। यह अच्छा स्ट्रोक है, पीछे खिलाड़ी तैनात है, सिंगल मिलेगा। दूसरे की क्या कोशिश है? जी नहीं, सिंगल से ज्यादा कुछ नहीं है। अब अंतिम गेंदे बची है 6 और जीतने के लिए कंपलसरी चौ-, 14 रन की जरूरत है।
इथे सन्माननीय विलासदादा भोपी यांचं आगमन इथे झालेलं आहे. आपलं आम्ही आई गावदेवी क्रिकेट संघ खानाव यांच्या वतीने मनपूर्वक स्वागत करत आहोत.
तर,
तर बघा मित्रांनो, असं म्हटलं जातं की देणाऱ्याने देत जावं, अन्नदाता सदा सुखी. आज संपूर्ण आमचं समालोचन कक्ष आहे, मग लाईव्ह प्रसारण असेल किंवा डी जे, या कक्षासाठी खऱ्या अर्थाने भोजनाची व्यवस्था महाराष्ट्रातील, अ, सुप्रसिद्ध बैलगाडा मालक दीपक शेठ तवले खानाव यांच्या माध्यमातून करण्यात आलेला आहे. अन्नदाता सदा सुखी, त्याबद्दल आम्ही सर्वजण आपलं मनपूर्वक आभारी आहोत.
तो बिल्कुल कल की रात भी थी जश्न की रात और आज का दिन भी रॉयल पार्टी है। ये नए साल का मजा है दोस्तों। मैदान के अंदर हम जरूर जाएंगे। अंतिम गेंदे बचेगी छह और जीतने के लिए चौदह रन की जरूरत है। शानदार मुकाबला मैदान के अंदर मोरिया इलेवन DUNDAREPADA या फिर उनके खिलाफ खेलने वाली मैदान के अंदर SAI STAR VIHIGHAR cricket team. कौन जीतेगा बाजी, कौन जीतेगा मुकाबला, क्या नतीजा आएगा, यह भी देखने वाली बात है। शानदार लड़ाई, शानदार आगाज मैदान के अंदर हम देख सकते हैं। अंजाम किस टीम के पक्ष में आएगा। अंतिम गेंदे बची है छह और जीतने के लिए जरूरत है चौदह की आवश्यकता। SAI STAR VIHIGHAR टीम से यहां से वार्निंग है, आप मुकाबला थोड़ा सा स्लो है दोस्तों, आपको मुकाबला तुरंत शुरू करना है। अंतिम छह गेंदे और जीतने के लिए जरूरत है चौदह रन की जरूरत। कंपलसरी ये रन आपको बनाने हैं। उनतीस रनों का टारगेट था, किसने सोचा था कि मुकाबला इस हद तक आएगा। छह गेंदे चौदह की जरूरत। गेंदबाजी में आएंगे आर्यन फड़के, स्ट्राइकर इनके ऊपर अनिकेत है। पहली गेंद, ऊंचाई ज्यादा है, लंबाई कम है, खिलाड़ी मौजूद है, दीपक फड़के वहां पर मौजूद है और बल्लेबाज अनिकेत के पारी का अंत होता है। अब पांच गेंदे बचेगी और जीतने के लिए चौदह की जरूरत। आप अपने आगाज से नहीं अंजाम से पहचाने जाते हो। आप स्टार्ट कैसे करते हो यह मायने नहीं रखता, आप फिनिश कैसे करते हो, क्योंकि जिस तरीके से शुरुआत हुई थी पहले सत्र में उनतीस रनों का टारगेट था, ऐसा लग रहा था कि मुकाबला यहां से उड़ा कर लेके जाएगी मोरिया इलेवन DUNDAREPADA टीम, लेकिन SAI STAR तीसरे अंपायर की मांग की जा रही है। मैं गुजारिश करूंगा तो बिल्कुल तीसरे अंपायर की मांग है। तीसरे अंपायर टीवी स्क्रीन के सामने मौजूद है, कमेटी का डिसीजन है, टीवी स्क्रीन के सामने है, तो मैदान के अंदर जाएंगे। यहाँ पर तीसरे अंपायर ने अपनी जगह ले ली है। जाएंगे दोस्तों मैदान के अंदर, पांच गेंदे और जीतने के लिए चौदह की जरूरत है। आर्यन फड़के अब तक इस सफर में छह खिलाड़ी खोए हैं, छठे और आठवें नंबर का खिलाड़ी मैदान के अंदर। अब नया बल्लेबाज राज मैदान के अंदर क्या राज कर पाएगा। अंतिम पांच गेंदे जीतने के लिए चौदह की जरूरत है। ओवर द विकेट से ये गेंद शॉर्ट पिच हमने देखी थी, एक से ज्यादा कुछ नहीं है, सिंगल सिर्फ मिलेगा, सिंगल डबल से कुछ खास फर्क पड़ता नहीं है SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट टीम को। लेकिन ये क्रिकेट है दोस्तों, यहाँ पर बाजियां पलटने में देर नहीं लगती। एक बड़े स्ट्रोक की तलाश है, एक बड़ा स्ट्रोक मुकाबला बदल जाएगा। अंतिम गेंद बची है चार और जीतने के लिए तेरह रन की जरूरत है। मैदान के अंदर हम जाएंगे जरूर, उठाने का प्रयास है, ऊंचाई ज्यादा है, खिलाड़ी तैनात है वहां पर और बल्लेबाज के पारी का अंत होता हुआ एक और सफलता। अब गेंदे बचेगी तीन और जीतने के लिए जरूरत है तेरह रन की जरूरत। दो बड़े स्ट्रोक यहां पर बचा सकते हैं DUNDAREPADA क्रिकेट टीम की उम्मीदों को, लेकिन क्या ये उम्मीदें बरकरार रहेगी, क्या नतीजा आएगा मैदान में? मुकाबला छोड़ना मना है दोस्तों, क्योंकि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लेकिन यहां से हार मंजूर नहीं है दोनों टीम को। अंतिम गेंदें बची है तीन और जीतने के लिए तेरह रन की जरूरत है। एक बड़ा हिट मुकाबला बन जाएगा, लेकिन SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट टीम अब बाउंड्री को रोकना है। ओवर द विकेट से गेंदबाजी के लिए आर्यन, प्रेशर जरूर है, दबाव जरूर है, ओवर द विकेट से तैयार है। तीन तेरह, बल्ले का बाहरी किनारा, खिलाड़ी वहां पर मौजूद है, एक और सफलता। अब दो गेंदें बचेगी, जीतने के लिए तेरह की जरूरत है। तो सभी टीमों को एक सूचना है दोस्तों कि आपका जो ड्रेस कोड है, रायगढ़ क्रिकेट कमेटी एसोसिएशन उनका एक रूल बनाया है इस साल, यदि पचास हजार के ऊपर की टूर्नामेंट रहती है तो सभी खिलाड़ी अपने ड्रेस कोड में होने चाहिए, सेम ड्रेस कोड में होने चाहिए। मैदान में चलेंगे दोस्तों, मुकाबला अब पूरी तरीके से पकड़ में है, पकड़ मजबूत करेंगे और अंतिम एक गेंद बची है और जीतने के लिए जरूरत है बारह रनों की जरूरत है। क्रिकेट में आप कभी भी सागर रिलैक्स नहीं रह सकते। यहाँ पर थोड़ा सा रिलैक्स किया DUNDAREPADA क्रिकेट टीम ने, ऐसा सोचा उनतीस का टारगेट है, पहले खिलाड़ी गए, बड़े स्ट्रोक की तलाश करी, नतीजा हमारे सामने है। यहाँ पर मुकाबले में हावी है SAI STAR VIHIGHAR क्रिकेट टीम और आसानी के साथ इस मुकाबले में जीत अर्जित करी है। वेल प्लेड SAI STAR VIHIGHAR, पहला मुकाबला जीता और नए साल का जश्न जीत के साथ मनाएंगे। और इस टूर्नामेंट में हिस्सा लेने के लिए MORYA 11 DUNDAREPADA आपका भी तहे दिल से शुक्रिया।